हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूँ आपका अपना DR NAVNEET KALRA और जैसे कि आप जानते हैं मुझे भी कोविड हो चुका है और मैं भी आज बारहवें दिन में प्रवेश कर चुका हूँ। हाँ, क्या बोलूँ, अपने बारे में नहीं बोलूँगा, आज बात करूँगा नॉर्मल ऑक्सीजन लेवल कितना होता है, है ना। इसके बारे में बड़ी सारी अजीब अजीब बातें हैं। नॉर्मल पल्स रेट कितना होता है, बहुत सारे लोगों को कुछ एक, कुछ चीज़ों का पता नहीं है, आज मैं उसको क्लियर करने आया हूँ। देखो, नॉर्मल ऑक्सीजन कितनी होनी चाहिए वो सबको पता है कि 95 से 100% के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी ऑलरेडी ऑक्सीजन कम रहती है, हमेशा के लिए कम रहती है, पहले से ही कम रहती है। जैसे कि मोटे लोग, बहुत मोटे लोग, उनकी ऑक्सीजन थोड़ी बॉर्डर लाइन कम रहती है, या जिनकी सांस की बीमारियां पहले से हैं, या जिनको हार्ट की प्रॉब्लम पहले से हैं, तो हो सकता है उनकी नॉर्मल ऑक्सीजन ही 90% रहती हो, ठीक है। तो वहाँ पे आप कैसे इस चीज़ को फेस करोगे, है ना। नहीं समझे आप कि ये तीन ऐसे लोग हैं जिनकी ऑक्सीजन पहले से कम रहती है, इनकी नॉर्मल अच्छा, एक होता है बेस लाइन ऑक्सीजन, कि अपनी बेस लाइन ऑक्सीजन का पता कर लें। बेस लाइन ऑक्सीजन मतलब जो आपकी नॉर्मल ऑक्सीजन रहती है, कोविड तो अब हुआ है, अब आप देखना चाह रहे हो, लेकिन नॉर्मल ऑक्सीजन आपकी कितनी है, ये आपका जो पल्स ऑक्सीमीटर है, इसको अगर आप बिना बीमारी के देखेंगे तो उसको बोलते हैं बेस एस पी ओ टू। तो बेस लाइन एस पी ओ टू कितनी होती है एक इंसान की, वो होती है 95 से 100%। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी हमेशा ही लो रहती है, जैसे कि मोटे लोग जिनका कि 94 तक भी आ सकती है, 93 तक भी आ सकती है, जिनका बहुत ज़्यादा वेट ज़्यादा है। दूसरे वो लोग जिनको सांस की बीमारियां हैं, लंग्स की बीमारियां हैं, पहले से ही अस्थमा है, सी ओ पी डी है, उनकी ऑक्सीजन कम हो सकती है 88 से 92% के बीच में, ठीक है। और हार्ट प्रॉब्लम, तो हमारी नॉर्मल, मेरी नॉर्मल ऑक्सीजन हो गई 94 से ऊपर, 95 से ऊपर। लेकिन जो एक सांस का मरीज है उसकी नॉर्मल ऑक्सीजन हो गई 88 से 92% के बीच में, क्योंकि उसकी रहती इतनी है। तो अब मान लो इस पेशेंट को कोविड होगा तो इसमें ऐसा नहीं कि इसका अगर 90% आ गया तो आप इसको, अब पेशेंट स्टेबल है, पेशेंट की ऑक्सीजन 90% आ रही है, लेकिन अगर आप दूसरे पेशेंट से कंपेयर करो तो इसकी ऑक्सीजन नॉर्मल नहीं है, लो है, इसको एडमिट होना चाहिए, ये हाई रिस्क पे है, इसके सांस की प्रॉब्लम है, लेकिन उसकी तो नॉर्मल ऑक्सीजन ही इतनी रहती है 88 टू 92%। तो ये एक बेस लाइन, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि बेस लाइन ऑक्सीजन लेवल सबका पता होना चाहिए कि हमारा बेस लाइन ऑक्सीजन कितना रहता है, ठीक है। अब मेरा अगर बेस लाइन ऑक्सीजन 97% रहता है और मेरे 3% की गिरावट आ जाए, उसमें 3% की गिरावट अगर आ जाती है ऑक्सीजन लेवल में तो वो सिग्निफिकेंट माना जाता है। जब से मेरा अगर 97% है और मेरा 94 पे रह जाता है, वैसे तो 95 से लेकर 99% तक हम बोलते हैं कि नॉर्मल होता है। <coughs> खांसी है थोड़ी सी, हल्की सी है, घबराना नहीं है। आ, एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, एक इंसान की ऑक्सीजन 96 परसेंट है, दूसरे की 100 परसेंट है, तो इसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी 100 परसेंट है, इसकी 96 परसेंट है, तो कौन सा बेटर है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों नॉर्मल है। अब 96 वाले की अगर कम होकर 93 पे आ जाती है तो सिग्निफिकेंट है, तीन परसेंट का ड्रॉप हो गया, एबनॉर्मल में कन्वर्ट हो गई तो सिग्निफिकेंट है। एक की ऑक्सीजन 92 रहती है, नॉर्मल ऑक्सीजन 92 रहती है, अगर उसकी कम होकर 88 परसेंट पे आ जाती है तो एबनॉर्मल है। तो तीन परसेंट का गिरावट एक एबनॉर्मल दिशा की तरफ आपका करता है कि ये पेशेंट ठीक नहीं है। अब मैंने पहले भी बताया एडमिट किसको होना चाहिए, नब्बे परसेंट से नीचे अगर ऑक्सीजन नॉर्मल बंदे की आ जाती है तो उसको एडमिट हो जाना चाहिए। इसी तरह से पल्स का है कि नॉर्मल पल्स कितनी होती है। नॉर्मल पल्स जो होती है हमारी अडल्ट में 12 साल से बच्चे से लेके अडल्ट में, 12 साल से बड़े और अडल्ट में 60 से लेके 100 तक नॉर्मल पल्स होती है। अब कई लोग बोल देते हैं सर मेरी पल्स 98 हो गई, सर मेरी पल्स 100 हो गई, सर मेरी पल्स 65 हो गई। तो 60 से 100 के बीच में पल्स नॉर्मल होती है। किसी की पल्स लोअर साइड में होती है, किसी की हायर साइड में होती है। जैसे मेरी नॉर्मल पल्स 100 के आसपास ही होती है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं नॉर्मल पल्स। और 100 से ऊपर हो जाए तो साइनस टैकीकार्डिया, सौ साठ से नीचे हो जाए तो ब्रैडीकार्डिया बोलते हैं। जो एथलीट्स होते हैं, जो एथलीट्स होते हैं, जो एथलेटिक्स स्पोर्ट्स में होते हैं, उनकी पल्स कम होती है। उनकी पल्स 40 से 100 के बीच में नॉर्मल पल्स रहती है, क्योंकि उनका जो सिस्टम होता है वो इस तरह का हो जाता है कि उनकी नॉर्मल पल्स भी 60, 40 और 60 के बीच में रहती है, जो स्पोर्ट्समैन होते हैं, जो एथलीट्स होते हैं। बच्चे बच्चे अगर तीन से 11 साल तक की उम्र के बच्चे हैं, उनकी नॉर्मल पल्स 120 तक आ सकती है, तो घबराने की बात नहीं है। बच्चों की पल्स कम ज़्यादा हो सकती है, 120 तक नॉर्मल पल्स हो सकती है बच्चों की, ठीक है। लेकिन जो 12 साल से ऊपर के बच्चे हैं, जो अडल्ट हैं, उनकी नॉर्मल पल्स 60 से लेकर 100 के बीच में होती है। पल्स ज़्यादा ना हो इसके लिए चाय कॉफ़ी में ये जितने एक्साइटमेंट होते हैं वाली चीज़ें होती हैं, इसको ना खाएं। अगर आप चॉकलेट्स हो गया, कैफ़ीन हो गया, या सुपर ड्रिंक्स जो हम एनर्जी ड्रिंक्स लेते हैं, चॉकलेट्स बार हो गई, तो ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए अगर आपकी पल्स हाई साइड में रहती है। और थोड़ा सा योगा मेडिटेशन ज़रूर करना चाहिए इन लोगों को, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक पल्स के ऊपर और ऑक्सीजन के ऊपर। तो ऑक्सीजन के ऊपर इसलिए बताना ज़रूरी था कि कई लोगों की बेसलाइन ऑक्सीजन अपने पहले से ही लो होती है, तो उनके लिए हाइपोक्सिया, हाइपोक्सिया बोलते हैं कि जब आपकी ऑक्सीजन सेचुरेशन कम हो जाती है, तो नॉर्मल पर्सन के लिए, मेरे ऐसे के लिए 95 से 100 तक नॉर्मल है। अगर मेरा 94 से नीचे जाएगा तो मैं बोलूँगा ऑक्सीजन मेरा लेवल कम है। लेकिन अगर दूसरा बंदा जिसका ऑलरेडी ऑक्सीजन 92 ही नॉर्मल रहता है, तो उसके लिए अगर 92 पे ऑक्सीजन आएगी तो उसको घबराने की बात नहीं है, क्योंकि उसका नॉर्मल ऑक्सीजन भी 92 है। तीसरा पेशेंट जिसको सांस की प्रॉब्लम है, उसका नॉर्मल ऑक्सीजन अगर 90 ही रहता है हमेशा, तो उसके लिए 90 ही नॉर्मल है, तो उसको भी घबराने की बात नहीं है।
ठीक है? लेकिन ये बात भी सच है कि ये लोग हाई रिस्क पे होते हैं, जिनको ऑलरेडी बीमारियाँ हैं, कोमॉर्बिड कंडीशन है, जिनका वज़न ज़्यादा है, जिनकी सांस की बीमारियाँ हैं, तो ये थोड़े से हाई रिस्क पे होते हैं। लेकिन ये भी बात सच है कि इनका अपना एक ऑक्सीजन लेवल होता है जो आम आदमी से थोड़ा सा कम होता है, ये उसी पे मेंटेन रहते हैं, उसी पे इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ये अपने नॉर्मल काम वाम करते रहते हैं, इनकी बॉडी उसके हिसाब से एडजस्ट हो चुकी होती है। तो छोटा सा टॉपिक था नॉर्मल पल्स, नॉर्मल ऑक्सीजन के बारे में। और पल्स ऑक्सीमीटर अच्छी क्वालिटी का ख़रीदें, ये मैं आपको पहले बता दूं कि चाइना का माल ना ख़रीदें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि पल्स को ऑक्सीमीटर एक ऐसी चीज़ है जो आपकी धड़कन एक मिनट में बढ़ा सकता है, एक मिनट में नॉर्मल कर सकता है। हमारा जो पल्स रेट उसमें आता है ना, वो हमारी पल्स ऑक्सीमीटर की वजह से भी बहुत डिपेंड करता है। आपका ऑक्सीजन ज़रा सा डिप हुआ और आपकी पल्स फास्ट हो जाती है, घबरा घबराहट के मारे होता है ना ऐसा, मेरे साथ तो बहुत होता है यार, मैं क्या क्या बताऊँ। चलो अब चलते हुए इतना ही बोलूँगा भाई, इस कोविड ने एक बात सिखाई है कि जिसको बचाना है उसको बचाना है, वो बच जाएगा, जिसने जाना है उसने जाना है, उसको कोई रोक नहीं सकता, आप कुछ भी कर लो। तो कौन किसी को बांध सका, हाँ हाँ, कौन किसी को बांध सका, सैयाद तो एक दिन जाना है, छोड़ के पिंजरा एक न एक दिन पंछी को उड़ जाना है। सुर नहीं लग रहे ना, क्या करूं यार, गले में दिक्कत है, इतना गा पा रहा हूँ यही बहुत बड़ी बात है। लोग तो कोविड के नाम पे दुबक के बैठ जाते हैं, फिर भी मेरी हिम्मत है कि मैं एक वीडियो रोज़ लेकर आ रहा हूँ, बना रहा हूँ, सिर्फ इस वजह से कि आपसे मेरा जो संबंध है वो टूटे ना, मेरी जो लय बनी हुई है टूटे ना, और मुझे भी एक काम मिला हुआ है छूटे ना, ये पॉजिटिविटी बनी रहे आपके और मेरे बीच में। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA और शशि कपूर लेकर आता रहेगा इसी तरह से छोटे छोटे टॉपिक। <laughs> कुछ लोग तो ये कहते हैं आपको हुआ भी है कोविड, आप नौटंकी कर रहे हो। यार एक दिन सारी रिपोर्टें दिखाऊंगा, अभी चैन ले लो, मुझे भी क्या मिलेगा घर बैठ के। आज सात आठ दिन हो गए घर बैठे हुए, सारे वीडियो घर पे बैठ के बना रहा हूँ, आपको भी दिख रहा होगा। किसी को शौक़ नहीं होता घर बैठने का, सब काम धाम छोड़ के घर बैठना किसको अच्छा लगता है बताओ। Thank you very much. एक ना एक दिन जाना है जिसने जाना है। बाय।